हैं, जहां पर आज का टॉपिक है प्रमुख संगठन, प्रमुख संस्थान भारत के अपितु उन सभी को जो आपके परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। ये स्टैटिक जीएस की सीरीज है, स्टैटिक जीके की सीरीज है और जहां पर हम आपके परीक्षा को ध्यान में रखकर प्रश्न बैंक तैयार कराते हैं। यहां से प्रश्न आपके परीक्षा में हूबहू मिलते हैं। तो इस विविध की सीरीज में आप सभी का स्वागत है और आप इस क्लास के अंत तक कॉपी कलम लेकर बने रहेगा, क्योंकि हम क्लास के प्रश्नों के साथ साथ हम उसकी व्याख्यात्मक हल भी लेकर आए हैं जो आपके परीक्षा में बार बार पूछे जाते हैं। तो चलिए क्लास के साथ साथ आप भी हमारे साथ नोट्स बनाते चलिए। जहां पर अगर हम बात करें तो पहला सवाल है कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? कोलकाता, पुणे, पटियाला, ग्वालियर। तो जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं फटाफट कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट करके इन प्रश्नों का जवाब देंगे। जी हाँ, सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताइए। सभी साथी जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इस सीरीज के अंत तक बने रहिए। अगर आपने वीडियो को यहां तक देखा तो इस क्लास के अंत तक बने रहिए, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न बैंक की सीरीज है ये। जी हाँ, यहाँ पर अगर हम बात करें इस प्रश्न का होगा उत्तर पटियाला। अगर आपने भी इस प्रश्न का उत्तर पटियाला बताया है तो जवाब पूरी तरह से सही है। जी हाँ, नेताजी सुभाष चंद्र राष्ट्रीय खेल संस्थान, अगर इसकी बात करें इसे हम NIC कहते हैं, NIS कहते हैं, और ये पटियाला में। पटियाला कहाँ पे है? पंजाब में है। पटियाला कहाँ पर है? ये आपका पंजाब में है। इसी के साथ हम बढ़ते हैं एक और अगले प्रश्न की तरफ, एक नए सवाल की तरफ। अगर हम अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे तो आपके सामने अगला सवाल आ चुका है कि NIN अर्थात राष्ट्रीय पोषण संस्थान का केंद्रीय कार्यालय कहां पर है? ये ऐसे प्रश्न है जो आपके परीक्षा में सीधे सीधे पूछे जाते हैं। तो सभी साथी फटाफट अंदाज में जवाब देंगे जितने भी लोग इस वीडियो को यहां पर देख रहे हैं। हैदराबाद, मुंबई, बंगलुरु, कोलकाता। जी हाँ, राष्ट्रीय पोषण संस्थान का जो कार्यालय है ये आपके हैदराबाद में। अगर आपने सवाल का उत्तर हैदराबाद बताया है, आप सबके जवाब पूरी तरह से सही हैं। हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ जो आपके सामने है। अगला है सवाल, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंधन अकादमी कहाँ स्थित है? देहरादून, हैदराबाद, नई दिल्ली, ईटानगर। तो सभी साथी जवाब देंगे फटाफट अंदाज में। सभी लोग फटाफट कमेंट करें जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। जी हाँ, अगर हम बात करें राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान, इसको नारम के नाम से जानते हैं।
अगर हम इसकी फुल फॉर्म की बात करें तो National Academy of Agriculture Research Management है, जिसकी स्थापना भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ICAR द्वारा किया गया था। कहां पे किया गया था? ये हैदराबाद में। इसकी स्थापना हैदराबाद में। इस सवाल का उत्तर बी है। कब किया गया था? 1976 में किया गया था। यह संस्थान कृषि शिक्षा एवं अनुसंधान प्रबंधन में कार्य करती है। ठीक है, तो हम आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ आप लोग के साथ। अगला है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान CFTRI कहां पर है? चेन्नई, मैसूर, हैदराबाद, बंगलुरु। तो जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं फटाफट कमेंट करके बताएंगे, क्योंकि अब की बार एक सीट हमारा। सभी लोग फटाफट कमेंट करके बताएं। जी हाँ, Central Food Technological Research Institute की अगर हम बात करें तो जो है आपका FTRI, ठीक है, यहाँ पर C हो जाएगा, माने C का हो जाएगा आपका Central Food Technological Research Institute CFTRI। ये कहां पर है? चेन्नई, मैसूर, हैदराबाद, बंगलुरु। तो यहां पर इस प्रश्न का उत्तर होगा जो आपके पास वो क्या है? मैसूर। मैसूर वालों के जवाब सही है, अर्थात सवाल का सही उत्तर क्या होगा? बी होगा। हम बढ़ते हैं आपके साथ अगले सवाल की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ जो आपके सामने डिस्प्ले पर है। कह रहा है कि लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहां स्थित है? झांसी, पटियाला, ग्वालियर, इंदौर। सभी लोग बताइए, लक्ष्मीबाई राष्ट्रीय शारीरिक शिक्षा संस्थान कहां है? झांसी, पटियाला, ग्वालियर, इंदौर। अच्छा ठीक है, इंस्टा पे मैसेज किया आपने, देख लेंगे। बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। देखिए लक्ष्मी, यहाँ पे इसको हम अगर शॉर्ट में कहेंगे LNIPE, जहां पर होगा Lakshmibai College of Physical Education, जिसकी स्थापना 1957 में हुई थी, अगस्त 1957 में हुई थी। कहां पे की गई थी? तो याद रखिएगा Lakshmibai National University of Physical Education. बताइए सभी फटाफट कमेंट करके। जी हाँ, ग्वालियर इसका सही जवाब है। अगर आपने भी इस प्रश्न का उत्तर सी बताया है तो आपके जवाब पूरी तरह से सही है। हम बढ़ते हैं इसके अगले सवाल की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ। अगला सवाल है कि पोत निर्माण यार्ड मझगांव डाक कहां स्थित है? कोची, विशाखापत्तनम, मुंबई, कोलकाता। तो जितने भी साथी इस वीडियो को यहां पर देख रहे हैं, हाँ सभी को नमस्ते। पोत निर्माण यार्ड माझगांव डाक कहां स्थित है? कोची, विशाखापत्तनम, मुंबई, कोलकाता।
जी हाँ, अगर हम बात करें Mazagon Dock Ship Builders Limited Mumbai कहां पर है? ये महाराष्ट्र में है। हम ये कह सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? मुंबई होगा। ये भारत में अग्रणी जहाज निर्माण एवं प्रतिष्ठित संरचना यार्ड है और 1960 में भारत सरकार ने इसका अधिग्रहण कर लिया था। 1960 में भारत सरकार ने इसका अधिग्रहण कर लिया था। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं फटाफट अंदाज में। कह रहा है कि इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी स्थित है सिकंदराबाद में, रायबरेली में, जोधपुर में, दिल्ली में। जितने भी साथी इस वीडियो को यहां पर देख रहे हैं सभी साथी कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट करके इस प्रश्न का जवाब जरूर देंगे। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी कहां स्थित है? जी हां, इस प्रश्न का जवाब होगा फुर्सतगंज। इस प्रश्न का सही उत्तर क्या है? फुर्सतगंज। और जो फुर्सतगंज है ये कहां पर है? ये आपके राय बरेली में, ये रायबरेली यूपी में है। अर्थात सवाल का जो सही उत्तर होगा वो होगा बी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उड़ान अकादमी फुर्सतगंज में है जो रायबरेली में है। अर्थात इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो बी होगा। हम बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ, अगले प्रश्न की तरफ, जो आपके परीक्षा के लिए काफी इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण है। संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ जिसे हम यूएनओ कहते हैं, इसका मुख्यालय कहां पर है? सभी साथी जवाब देंगे, जितने भी साथी इस वीडियो को यहाँ पर देख रहे हैं फटाफट अंदाज में जवाब देंगे कि संयुक्त राष्ट्र संगठन यूएनओ का मुख्यालय कहां पर है? Geneva, New York, Rome, Washington. फटाफट कमेंट करिएगा, जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं ना, जल्दी जल्दी कमेंट करके जवाब दीजिए। देखिए सवाल आपकी परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। जी हाँ, अगर हम यूएनओ की बात करें तो यूएनओ का जो मुख्यालय है, यहाँ पे यूएनओ में कुल कितने देश है? यूएनओ में कुल देश तो 193 सदस्य देश है, 193 सदस्य देश है। ठीक है, कितने हैं? 193 सदस्य देश है। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी जो स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 में। भारत इसी दिन इसका सदस्य बना था, ये याद रखिएगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, भारत इसी दिन इसका सदस्य बन गया था। जिनेवा, न्यूयॉर्क, रोम, वाशिंगटन। तो यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? न्यूयॉर्क। क्या होगा इस प्रश्न का उत्तर? बी, न्यूयॉर्क होगा। ठीक है, कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्न में से किस संगठन का मुख्यालय जिनेवा में नहीं है? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है और ये काफी बार परीक्षा में पूछा है। ये नकारात्मक टाइप का सवाल है और ऐसे सवाल अगर आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं तो गलती भी बहुत ज्यादा लोग करते हैं, लेकिन हम ये चाहेंगे इस सवाल को पूरे ध्यान से पढ़िएगा और कहीं भी गलती की गुंजाइश ना होने पाए। सभी साथी फटाफट अंदाज में कमेंट करेंगे और इस प्रश्नों का जवाब जरूर देंगे। 193 देश यूएनओ में और 24 अक्टूबर 1945। मेरा सवाल है कि यूएनओ का 193वां देश कौन सा था? कमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा जितने भी साथी इस वीडियो को यहाँ पर देख रहे हैं। खाद्य कृषि संगठन, विश्व मौसम विज्ञानी संगठन, विश्व स्वास्थ्य संगठन, विश्व व्यापार संगठन। सभी साथी फटाफट अंदाज में जवाब देंगे। देखिए, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय जिनेवा है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय है, विश्व मौसम वैज्ञानिक संगठन का मुख्यालय जिनेवा है। लेकिन जो FAO है, खाद्य एवं कृषि संगठन, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है, इसका मुख्यालय रोम में है। कहां पे है? रोम में। रोम कहां पे है? इटली। इसलिए ये आपका गलत है और जो गलत है वही सही है। एक ही प्रश्न पूछा है किसका मुख्यालय जिनेवा नहीं है। जी हाँ, आपका जवाब सही है, दक्षिणी सूडान। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन आप इनकी स्क्रीनशॉट करते चलिएगा। क्लास खत्म होने के बाद इसकी पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। मेरी क्लास आप सभी को निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में मिलती रहती है और इसकी पीडीएफ भी आपको वहां पर मिल जाएगी। WHO World Health Organization, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहां पर है? सभी साथी जवाब देंगे जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। इसकी स्थापना अगर हम बात करें तो 7 अप्रैल को हुई थी। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें 7 अप्रैल, अब जरा बताइए किस सन में हुई थी? 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? WHO की। इसके सदस्य देश कितने हैं? सदस्य देश WHO के सदस्य देश कितने कोई बता सकता है? 194, 194। ठीक। इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। कहां पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो आप लोग के जवाब पूरी तरह से सही होंगे, लेकिन यहां पर 3 प्रश्न आपके बनेंगे, इसकी स्थापना और सदस्य देश। ठीक, एक बात और याद रखिएगा, जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, कौन सा ऐसा देश है जो यूएनओ का सदस्य है, मतलब WHO का सदस्य है लेकिन यूएनओ का सदस्य नहीं है? कमेंट करके बताइए कौन कौन सा देश है जो WHO का सदस्य देश है लेकिन यूएनओ का सदस्य देश नहीं है। हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ।
WTO world trade organisation, इसका पुराना नाम क्या है कमेंट करके बताइएगा। इसका पुराना नाम क्या है सभी साथी कमेंट करके जरूर बताइएगा, जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। इसका पुराना नाम क्या है, जितने भी साथी वीडियो को देख रहे हैं वे कमेंट सेक्शन में जाएंगे और कमेंट करके बताएंगे। देखिए, जो विश्व व्यापार संगठन है ये राष्ट्रों के बीच मुक्त व्यापार सुनिश्चित करने के लिए बनाई गई थी। यह 1 जनवरी 1995 से अस्तित्व में आया। इसके पहले इसका नाम गैट था। इसके पहले इसका नाम क्या था? गैट था। यह एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो विश्व व्यापार को उदार बनाने के लिए उसकी निगरानी करता है। इसका जो मुख्यालय है, अगर इसका मुख्यालय पूछा जाए तो बता सकता है कोई इसका मुख्यालय कहां पर है? जिनेवा में है। जिनेवा कहां पर है सभी लोग तो जानते ही होंगे कि ऊपर भी क्लास में था, स्विट्जरलैंड में है। ठीक है, इसका क्या कहां पे है मुख्यालय? स्विट्जरलैंड में है। अगर देखा जाए सदस्य देश तो कितने हैं? 164। यहां पे जो हम लोग पढ़ रहे हैं ये WTO का है। पुराना नाम गैट। ठीक है, पुराना नाम इसका क्या था? गैट था। तो आप लोग बताइएगा गैट का फुल फॉर्म क्या था। जितने भी साथी वीडियो को देख रहे हैं सभी साथी कमेंट करने के बाद दिए गए सवालों के जवाब देंगे। यह सीरीज यह काफी महत्वपूर्ण है आप सभी के परीक्षा को ध्यान में रखते हुए। ठीक है, आगे बढ़े अगले सवाल की तरफ। यहाँ पे गैट जो है डबल टी हो गया, एक मिनट रुक जाइएगा। ये गैट में एक मिनट, गैट है General Agreement on Tariff and Trade. इसका पुराना नाम जो था General Agreement on Traffic and Trades, तो इसका नाम गैट था। ठीक, हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। स्क्रीनशॉट चाहे तो कर लीजिएगा। इसकी PDF class खत्म होने, अच्छा इसका जो उत्तर होगा वो होगा यहाँ पर सी। ठीक है, हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। WTO का मुख्यालय कहाँ है? मैं उम्मीद करता हूं सभी लोग के जवाब सही होंगे। जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं सबके जवाब यहां पर पता होंगे। WTO का मुख्यालय कहाँ है? New York, Doha, Uruguay, Geneva. सभी साथियों का जवाब आना चाहिए।
जिनेवा। कहां पर है ये? स्विट्जरलैंड। ठीक, General agreement on tariff and trade, सही है। अगला सवाल, विश्व व्यापार संगठन WTO का मुख्यालय कहां पर है? विश्व व्यापार संगठन जिनेवा, स्विट्जरलैंड। ठीक, अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा देश हिंद महासागर तटीय क्षेत्रीय सहयोग संघ IORA का सदस्य नहीं है? कौन सा है और कौन सा नहीं है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसमें अगर देखा जाए तो सदस्य देश कितने हैं? सदस्य देश जो है वो 21 है। स्थापना के समय 14, स्थापना के समय 14 देश थे। स्थापना के समय 14 देश थे। किसकी बात हो रही? IORA। Full form इसका कमेंट करके बताइएगा। इसको ये अस्तित्व में कब आया था? 7 मार्च 1997 में। 7 मार्च 1997 को आया था। कहां पे आया था? Port Louis Mauritius. Port Louis Mauritius. कहां पे? मॉरिशस में। अगर हम बात करें तो इसको जो सदस्य देश थे, शुरुआत में 14 थे और बाद में अगर अब की बात करें तो इसमें कई सदस्य देश हैं। भारत है, ऑस्ट्रेलिया है, मलेशिया, इंडोनेशिया, श्रीलंका, सिंगापुर, दक्षिण Africa, Mozambique, Kenya, Tanzania, Yemen, Oman, Mauritius, Bangladesh, Iran, Seychelles, Thailand, Madagascar, Somalia, Comoros, संयुक्त अरब अमीरात। इसके साथ वार्ता देश हैं, इसके साथ वार्ता भी देश हैं। फ्रांस, जापान, संयुक्त राज्य अमेरिका, मिस्र, जर्मनी और यूके। इसकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम पे आपको सर्च करना है दुर्गेश सर, बिना स्पेस के E-Learning With Durgesh पर मिल जाएगी। और क्लास के समाप्ति होने के बाद इसकी जो पीडीएफ है E-Learning With Durgesh के ऐप पर भी आपको मिल जाएगी। हाँ, इंडियन ओशियन रिम एसोसिएशन, जी हाँ, सही जवाब है IORA का। हम अगले सवाल की तरफ चलते हैं, लेकिन इस प्रश्न का उत्तर जो है कौन सा देश नहीं है, तो चीन इसका सदस्य देश नहीं है। अर्थात सवाल का जो उत्तर होगा वो यहाँ पर डी होगा। फ्रांस, जापान, चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, मिस्र, जर्मनी, यूके, ये इसके वार्ता देश है, लेकिन इसमें सदस्य देश नहीं है। सभी लोग इसको शेयर कर दीजिएगा। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा सब लोग।
अगला है, परमाणु आयोग का गठन हुआ था। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, यहां से परीक्षा में सवाल जरूर से आते हैं। डेली आप लोग समय से लाइव आ जाइए। परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन हुआ था अगस्त 1948, अक्टूबर 1955, दिसंबर 1962, सितंबर 1965। सभी साथी जवाब देंगे जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं। देखिए, परमाणु ऊर्जा आयोग का गठन भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग के अधीन ये एक शासी निकाय है। परमाणु ऊर्जा आयोग का अगर गठन की बात करें तो यह अगस्त 1948 में हुआ था। कब? अगस्त 1948 में। इस प्रश्न का उत्तर जो होगा ए होगा। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? वर्तमान में परमाणु ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष कौन है? कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जवाब जरूर दीजिएगा। हम सवाल अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पर है? IAEA का मुख्यालय कहां पर है? हेडक्वार्टर कहां पर है? तो वियना, ऑस्ट्रिया। इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो होगा ए। अगर इसकी स्थापना की बात की जाए, अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो ये 29 जुलाई 1957। हाँ सर जी, कठिन है तो कोई बात नहीं, एक से दो बार पढ़ लीजिएगा, इसकी PDF आप डाउनलोड कर लीजिएगा और Facebook page E-Learning with Durgesh पर भी मिल जाएगा, उसके बाद फिर आपको आसान हो जाएगा। अगला है, यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? Munich Germany, Brussels Belgium, Paris France, Milan Italy. यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? सभी साथी जवाब देंगे जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं। यूरोपीय संघ का मुख्यालय कहां पर है? सभी लोग जवाब देंगे, सभी लोग वीडियो को शेयर करेंगे। ब्रुसेल्स। बी वालों के जवाब सही है। यूरोप महाद्वीप के 28 देश के बीच, कितने? 28 देश कहां के? यूरोप, माने यूरोप महाद्वीप के 28 देशों के बीच आर्थिक और राजनीतिक समझौता ये साझेदारी में शामिल सदस्य के संघ को यूरोपीय संघ कहा जाता है। इसका जो मुख्यालय है ब्रुसेल्स, बेल्जियम। इसलिए इस सवाल का अच्छा, श्री KN व्यास भामा है। ठीक है, यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी होगा। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। अगला है, कौन सा संगठन मुख्यालय गलत ढंग से हुआ है, माने मिलान गलत है। अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन संगठन लंदन, इंटरपोल लियोन, अंतर्राष्ट्रीय डाक संघ बर्न, खाद्य एवं कृषि संगठन रोम। तो सभी साथी जवाब देंगे इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा, जितने भी लोग इस वीडियो को यहां पर देख पा रहे हैं। देखिए, खाद्य तथा कृषि संगठन रोम इटली, अंतर्राष्ट्रीय डाक संघ अगर हम बात करें तो आपने एकदम सही मिलाया, बर्न, इंटरपोल, लियोन। लेकिन अंतर्राष्ट्रीय नागर विमानन जो संगठन है ये मॉन्ट्रियल में है। कहां पर है? मॉन्ट्रियल। मॉन्ट्रियल, मॉन्ट्रियल कहां पे है? कनाडा में है। मॉन्ट्रियल से आपको याद आ गया होगा ओजोन परत, तो यहां पर ये गलत है, इसलिए सवाल का उत्तर क्या होगा? ए। ठीक, इसके सदस्य देश कितने हैं? 192। स्थापित कब हुआ था? 1944 में। इसके क्षेत्रीय कार्यालय Bangkok, Cairo, Dakar, Lima, Mexico, Nairobi, Paris, Beijing. इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ए होगा, माने जो गलत है वही सही है आपका। ठीक, हम बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हाँ, मेट्रिन प्रोटोकॉल, ओजोन परत, कनाडा। अगला सवाल है, Vikram Sarabhai centre, Vikram Sarabhai space centre कहां पे है? देखिए, ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए अगर आपको कोई जानकारी चाहिए तो E-Learning With Durgesh के ऑफिस के नंबर पर आप जानकारी ले लीजिएगा। यहां से नोट्स संबंधित सभी जानकारी आपको बता दी जाएगी। ठीक है, मेरी क्लास आप सबकी निःशुल्क देश हित में राष्ट्र हित में चलती रहती है। बताइए, तिरुवनंतपुरम, मुंबई, हैदराबाद, बंगलुरु। देखिए, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये कहां पर है? तिरुवनंतपुरम, केरल में है। स्थापना कब हुई थी?
1962 में। ठीक, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। स्क्रीनशॉट करते रहिएगा। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहां पर है? तो त्रिवेंद्रम में है। ठीक, इसे ही तिरुवनंतपुरम कहते हैं। त्रिवेंद्रम कहां पर है ये? केरल। ठीक ठीक है, सभी लोग पढ़ने आते हैं, आप लोग पढ़ते रहिएगा। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। जहां जरूरत पड़े प्रश्नों के स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगी आपको। अगला है, हैदराबाद अपने संग्रहालय के लिए प्रसिद्ध है। उसका संग्रहालय का नाम है प्रिंस वेल्स संग्रहालय, सालारजंग संग्रहालय, राष्ट्रीय संग्रहालय, विक्टोरिया संग्रहालय। तो जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहे हैं वे सभी साथी कमेंट सेक्शन में जाएंगे, कमेंट करके इन प्रश्नों का जवाब देंगे। जी हाँ, हैदराबाद में सालारजंग संग्रहालय ये कहां पर? हैदराबाद में है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी है। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं आप लोग के लिए। अगला है, भारतीय स्टेट बैंक का मुख्यालय कहां पर है? एसबीआई का मुख्यालय कहां पर है? मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई। इसका पुराना नाम क्या था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया, पुराना नाम, पुराना नाम क्या था, कोई बता सकता है? इंपीरियल बैंक था। किसका? एसबीआई का। एसबीआई का पुराना नाम। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुख्यालय आप लोगों ने एकदम सही बताया, मुंबई। एसबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? कमेंट कर बताइएगा आप लोग, इसका राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? भारत में निम्नलिखित में से किस शहर में से एक से अधिक रेलवे अंचलों के मुख्यालय? कोलकाता और मुंबई दोनों, मुंबई कोलकाता, ना कोलकाता नहीं मुंबई।
देखिए इस प्रश्न का उत्तर क्या है बताइए। अगर हम रेलवे जोन की बात करें, central railway, western railway Mumbai है, eastern railway, south east railway, Garden Reach Kolkata है। अर्थात इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए। ठीक, सेंट्रल रेलवे मुंबई, देखिए सेंट्रल रेलवे मुंबई, ठीक, वेस्टर्न रेलवे मुंबई, ये माने मुंबई हो गया, मुंबई। उसके बाद ईस्टर्न रेलवे कोलकाता और south eastern railway, south eastern railway ये भी कोलकाता। तो यहां पर भी दो, यहां पर भी दो, माने ये हो गया मुंबई, ये हो गया कोलकाता। ठीक, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? ए। जी, एसबीआई का जो राष्ट्रीयकरण पिछले साल हमने बताया था, उसका उत्तर यहाँ पे गलत है। ठीक है, एक बार आप रिचेक करिएगा कि एसबीआई का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानन पत्तन कहां पे है? राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानन पत्तन कहां स्थित है? जम्मू कश्मीर, नई दिल्ली, मंगलूर, हैदराबाद। राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन शमशाबाद, लिख लीजिएगा सब लोग, शमशाबाद, हैदराबाद। अब ये कहां पर है? तेलंगाना। इसे हैदराबाद अंतर्राष्ट्रीय विमानपत्तन के नाम से जाना जाता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं, इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहां पर स्थित है? राष्ट्रीय पुलिस अकादमी NPA, राष्ट्रीय पुलिस अकादमी सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी कहां पर है? सरदार वल्लभ भाई पटेल। सभी साथी जवाब देंगे, जितने भी साथी इस वीडियो को हमारे साथ पढ़ रहे हैं, हमारे साथ देख रहे हैं, सभी साथी जवाब देंगे। हैदराबाद में है।
कहां पर है? हैदराबाद में है। भारतीय पुलिस सेवा मतलब IPS, भारतीय पुलिस सेवा जो है के अधिकारियों का प्रशिक्षण यहीं से होता है, जिनका चयन पूरे भारत से संचालित किए जाने वाली सिविल सेवा परीक्षा के माध्यम से किया जाता है और उनका प्रशिक्षण हैदराबाद राष्ट्रीय पुलिस अकादमी, सरदार वल्लभ भाई पटेल राष्ट्रीय पुलिस अकादमी हैदराबाद में उनका प्रशिक्षण होता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। National school of drama, national school of drama किस शहर में है? बंबई, नई दिल्ली, भोपाल, कलकत्ता। सभी लोग जवाब देंगे। जी हां, इस प्रश्न का उत्तर होगा NSD, NSD, national school of drama की जो स्थापना संगीत नाटक अकादमी के द्वारा हुई थी। इसकी जो स्थापना हुई थी संगीत नाटक अकादमी के द्वारा। अगर स्थापना की बात की जाए तो 1959 किसके द्वारा हुई थी? संगीत नाटक अकादमी द्वारा। संगीत नाटक अकादमी द्वारा हुई थी। ठीक। और 1975 में इसे क्या बना दिया गया? स्वायत्त संस्था बना दिया गया। सभी लोग लिख लीजिएगा, स्वायत्त संस्था इसे बना दिया गया। यह संस्था रंगमंच क्षेत्र में प्रशिक्षण प्रदान करती है, रंगमंच क्षेत्र में प्रशिक्षण देती है। ठीक है, रंगमंच क्षेत्र में प्रशिक्षण देने का काम करती है। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं। आप लोग जहां जरूरत पड़े स्क्रीनशॉट करते चलिएगा। वैसे क्लास के बाद पीडीएफ मिल जाएगी और आप लोग वीडियो को भी शेयर करते रहिएगा। यह सूची दी गई है और यहाँ पे कौन सी गलत है वही आपको बताना है। केंद्रीय भवन निर्माण अनुसंधान संस्थान रुड़की, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान जोधपुर, केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान कानपुर, केंद्रीय खनन व ईंधन अनुसंधान संस्थान धनबाद। यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? केंद्रीय औषध अनुसंधान संस्थान कानपुर, ये गलत है। ये कहां पर है? लखनऊ में है। इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? सी। जो गलत है वही आपका सही है। ठीक, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। इसके स्क्रीनशॉट करते चलिएगा आप लोग। भारत में केंद्रीय औषधि अनुसंधान, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ है? दिल्ली, बंगलुरु, चेन्नई, लखनऊ।
लखनऊ। अगला सवाल है, भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ है? देहरादून, हैदराबाद, नई दिल्ली, जयपुर। सभी साथी जवाब देंगे, जितने भी साथी इस वीडियो को यहाँ पर पढ़ रहे हैं, जितने भी साथी इस वीडियो को यहाँ पर देख रहे हैं। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के अंतर्गत भारतीय सर्वेक्षण विभाग भारत सरकार के सबसे पुराने विभागों में से एक है। भारतीय सर्वेक्षण विभाग का जो मुख्यालय है वो देहरादून में है, उत्तराखंड में। अगले सवाल की तरफ बढ़ रहे हैं। SARC SAARC का, इसे हम सार कहते हैं। सार कृषि केंद्र कहां पर है? वर्ष 2007 से इसका नाम सार्क एग्रीकल्चर इंफॉर्मेशन सेंटर कर दिया गया। 2007 से इसका नाम क्या कर दिया गया? SAIC, SAARC agricultural information centre कर दिया गया। और यह ढाका में है। ढाका कहां पे है? बांग्लादेश में। अर्थात सवाल का उत्तर बी है। ठीक, अभी लोग इसकी स्क्रीनशॉट अपने पास सुरक्षित रख लें। संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक तथा सांस्कृतिक संगठन का यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है, जिसे हम यूनेस्को कहते हैं। United Nation Educational Scientific and Culture Organisation. बताइए, सभी लोग कमेंट सेक्शन में जाइएगा, जवाब दीजिएगा। Paris France, Geneva Switzerland, New York USA, Bangkok Thailand. तो यहाँ पर इस प्रश्न का उत्तर होगा पेरिस फ्रांस में। अर्थात इस सवाल का सही उत्तर क्या है आपका? ए है। अगर आपने भी इस प्रश्न का उत्तर ए लगाया है तो इसका जवाब आप सभी का सही है। इसकी अगर स्थापना की बात की जाए परीक्षाओं में सवाल पूछा जाता है। 4 नवंबर 1946 को हुआ था, पेरिस फ्रांस में। वर्तमान महानिदेशक कौन है, कमेंट करके बताइएगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। पूरे विश्व में बाल कल्याण से संबद्ध एकमात्र संगठन कौन सा है? सभी लोग जवाब देंगे। UNIDO, UNICEF, UNFP, UNESCO. UNICEF. B वालों के जवाब पूरी तरह से सही है। UNICEF, United Nations Children's Fund, ये पूरे विश्व में बाल कल्याण से है। इसकी स्थापना की बात करें, आपकी परीक्षा में यहाँ बहुत सारे सवाल आएंगे, इसलिए मैं बार बार कह रहा हूं ध्यान से पढ़ लीजिए। दिसंबर 1946। ठीक, आप पूछ रहे हैं कब है और आप ही जवाब दे रहे हैं, जब आप लोग को पता है तो फिर क्या है कमेंट कर रहे हैं। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। लीग ऑफ नेशंस की स्थापना कब हुई थी? लीग ऑफ नेशंस की स्थापना कब हुई थी? 10 फरवरी 1920, 10 दिसंबर 1919, 10 जनवरी 1920, 1 जनवरी 1920। बताइए सभी लोग फटाफट कमेंट करके। लीग ऑफ नेशंस से राष्ट्र संघ की जो स्थापना हुई थी ना पहली बार, वो 10 जनवरी 1920 को। कहां पर? जिनेवा में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ऊपर भी मैंने कई बार अभी बताया आज के क्लास में। ये पेरिस शांति सम्मेलन के परिणाम स्वरूप संयुक्त राष्ट्र संघ के पूर्ववर्ती के रूप में गठित एक अंतर्शासकीय संगठन था। ठीक, हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। आप लोग इसकी स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य का कार्यकाल कितने दिन की होती है? काफी इंपॉर्टेंट सवाल है, यहां से परीक्षा में सवाल पूछे जाते हैं। उम्मीद करते हैं कि जहां से सवाल पूछे जाएंगे आप सभी लोग इसका जवाब जरूर देंगे। जी हां, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य जो होते हैं इनकी संख्या कितनी होती है? 10 देश होते हैं। अगर अस्थायी सदस्य की बात की जाए 5 देश होते हैं। और इनका जो कार्यकाल होता है 2 वर्ष का होता है। और ये जो अस्थायी सदस्य हैं इनके नाम क्यों बता सकता है? चीन, फ्रांस, रूस, यूके, ब्रिटेन, यूएसए, अमेरिका, ये 5 हैं, तो इसलिए अस्थायी 5 है। इस प्रकार इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो आपका बी होगा। उम्मीद करते हैं यहां से आपके टॉपिक धीरे धीरे क्लियर होते जा रहे हैं और एक समय ऐसा आएगा कि परीक्षा में आप बेहतर स्कोर करेंगे। ठीक है, स्क्रीनशॉट कर लीजिए आप लोग। अगला है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के 5 अस्थायी सदस्य कौन है? यूके, यूएस, चीन, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, ये है नहीं। चीन, फ्रांस, रूस, यूके, यूएसए, जर्मनी नहीं है, भारत नहीं है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी। अभी ऊपर हमने बताया है। ठीक है, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। कौन सा देश संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है? तो यहां पर इस प्रश्न का उत्तर क्या हो गया? ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने अंग हैं? 6, 3, 4, 5। सभी लोग जवाब दीजिएगा। देखिए, घर बैठे सभी लोग नोट्स प्राप्त करने के लिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं, कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। ये सभी क्लास आपके जनपद जौनपुर से लाइव चलती है। मेरे द्वारा सभी क्लास आपको निःशुल्क देश हित में राष्ट्रहित में मिलती रहेगी। यहाँ पे ध्यान देने योग्य बात है, 6 अंग है। कितने अंग है? 6 अंगों पर। महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, न्यासी परिषद, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय एवं सचिवालय। इसके अलावा आवश्यकता पड़ने पर नए अंग भी सृजित किए जा सकते हैं। इन अंग का कार्य विश्व के देशों के साथ सामंजस्य स्थापित करना, उनकी सहायता करना, वैश्विक योजनाओं को क्रियान्वयन करना है। इन 6 अंगों में भागों के भी सहायक विभाग अंग भी हैं। ठीक है, इसलिए इस प्रश्न का जो सही उत्तर होगा वो आपका ए है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? ये मैंने आज के सवाल में बताया है। उम्मीद करते हैं आप सब लोग इसका जवाब दे लेंगे। और आप लोग प्ले स्टोर से लर्निंग विद दुर्गेश का ऐप इंस्टॉल करके रखिएगा, वहां पे NCERT के सभी नोट्स आपको पढ़ने को मिल जाएंगे। जी हाँ, अगर हम यहाँ पे बात करें तो इस सवाल का जो सबसे सही उत्तर है 24 अक्टूबर 1945। सी वालों के जवाब पूरी तरह से सही है। हम अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। यह हमने पढ़ा दिया है, इसलिए उम्मीद करते हैं यहां पर आपका सही होगा। अब देखिए इसके बारे में, इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को हुई थी। संस्थापक सदस्य देश में भारत भी शामिल था। 26 जून को, 26 जून में 1945 तो 50 सदस्य ने, मतलब इसमें जो है कुल सदस्य, देखिए यहाँ पे एक बात हमको बताना चाहेंगे, 50 सदस्य थे, 50 सदस्य। 24 अक्टूबर को कितने सदस्य थे? 50 सदस्य थे जो स्थापना के दिन हुए थे। पोलैंड भी संस्थापक सदस्यों में से एक था, लेकिन 26 जून 1945 को अनुपस्थित होने के कारण इसमें 15वें संस्थापक सदस्य के रूप में बाद में हस्ताक्षर किया था। ठीक है, तो 50 सदस्य देशों का हस्ताक्षर कब हुआ था? 26 जून 1945 में। तो पोलैंड उसमें अनुपस्थित होने के कारण 15वें संस्थापक सदस्य के रूप में बाद में हस्ताक्षर करता है। पोलैंड यहाँ पे एब्सेंट हो जाता है। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। भारत संयुक्त राष्ट्र में कब शामिल हुआ? तो जिस दिन इसकी स्थापना हुई थी उसी दिन उसमें ये सम्मिलित हो गया था। आप लोग इसका जवाब कमेंट सेक्शन में कमेंट करके दीजिएगा। ऑनलाइन क्लास नोट्स के संबंध में अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप इन नंबरों पर व्हाट्सएप या कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पे नोट्स, ऑनलाइन क्लास सबके लिए, और ये सभी क्लासें जनपद जौनपुर से आप सभी के लिए लाइव चलती हैं। टेलीग्राम पर आप दुर्गेश सर सर्च करके E-Learning with Durgesh पे सभी निःशुल्क क्लास प्राप्त कर सकते हैं। और आज ही आप लोग टेलीग्राम जुड़िएगा और E-Learning with Durgesh का ऐप इंस्टॉल करिएगा। Facebook, Instagram, Twitter, YouTube e learning with Durgesh है। आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं शेयर करिएगा, लाइक करके रखिएगा। चैनल पे नए आ रहे हैं तो सब्सक्राइब करना आपका भी फर्ज है और लोगों तक पहुंचाते रहिएगा कि अब की बार एक सीट हमारा। Thank you, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। 1945 जब ये इसका सदस्य बना था उसी दिन वह इसका जिस दिन स्थापना हुई थी उसी दिन वह इसका सदस्य भी बन गया था और अभी 193 सदस्य देश हैं। कल मिलते हैं इसी समय इसी चैनल पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, thank you. Class कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा और उम्मीद करते हैं आप लोग क्लास बेहतर लगेगी। प्रतिदिन इसी समय हम लोग जुड़कर मिलकर पढ़ेंगे, क्योंकि अभी की बार एक सीट हमारा।